बिस्मिल्ला इर्मान रहीम, महत्रम नाजरीन, अस्सलाम आलेक रश्मत अल्लाही वरकातों, मैं हूं आपको गोस मुहमद जहिरुदिन, आपको छीपन्गोट इकाड़मी के तरप से आपकी खिदमत में कुछ नकच वीडियो आपके खिदमत पेशल कहना तो में कुछ कम पेशड़ करेंकर चूर कि करने थाल् dónde घाखे है हैं। यह ज़ो परिण जनग्रास पिकाने करें मुपीत आधीए मुपीद मालुपात प्यए ए यह वह फ्राइब रहा है और इसको परीडल ग्रास का नाम है अन्जन ग्रास इसी का दूसरा नाम है इसका और एक नाम है ब्लू बफेल ग्रास ब्राल नाम अलग अलग है घास तो वह यह अपने आंधरा प्रशिश्में त्लंगाना में इसको अंजन ग्रास के नाम से जानते फार्मर्स लेहाद मैं भी लिए वही नाम से आपको अंजन ग्रास यह अंजन ग्रास का साइन्टिफिक नाम है सेंच्रस सीलियारिस सेंख्रस सेटीगिरस सेंख्रस ग्लाकुस दोस्तों यह थोड़े नामा जो है अलग करें इसमें स्पेलीन में कहीं अगर मैं लल्टी कर तो बुरा मत बानी नाम घास तो हुए छे नाम जो है चाहे कैसा भी प्रोनस करो उसका बुरा मत बानी और साइल सब्सक्राइब है इसके लिए साइल टाइप जो है एक काली रियेगर्ट जमीन चुरके हल्ट की जमीन में आप इसको कास्ट करी कर सकते हैं इसका साइल पीहेज देखा गया तो 5.5 से 8 तो बहुत अच्छा रहा है और सीजन सीजन के तबार से देखा गया तो खरीक के सीजन में जून से लेके जुले के महने में आप इसकी कास्ट करी कर सकते हैं रभी में अक्टोबर नौबर में कर सकते हैं और समर में फिबर से मार्स में कर सकते हैं अब रही बाद बींज की रिक्वार्मेंट की एक एकर के लिए बींज रिक्वार्मेंट एक से सोबा किलों की जो है बीज की दुरत पटनी एक एक एकर के लिए वही आप सीड लिक्स अगर है तो टू पाइंट फॉई केजी एक एकर के लिए रिक्वर्मेंट है और अन्जन ग्रास मेरेटीस में देखा गये तो सेंकरस सिलिया इसमें काजरी 75 358 बुंदेल को अन्जन वन आईजी एफरे 727 3108 3102 मला पो अन्मारवार अन्जन 75 है उसे सेंकरस सेटीगरस में साजरी 76 175 296 और पूसा एलो अन्जन 75 पूरवन है इसलिए सेंकरस ग्लाकस में को वन वरेटी है इसमें कोसी भी आपके आसपास में जहां पर आप कास्ट करना चाहरे हैं वहां पर आसपास में जो वेरेटी आपको सब्सक्राइब लगा सकते हैं तो उसके अलावा आप मशूरे से किसी अगरे किसे आप सब्सक्राइब के या किसी सीनियर फार्मर के मश्योरे से भी आप लगा सकते हैं कि आपकी एरिये की जमीन आब होआ के लिहांसे आपको कास्ट करी करें तो बहुत अच्छा रहता है और थर्ती थोजन प्लाट्स पर एकर आपको लगा सकते हैं कि फटलेजर्स की बात अगर आगे तो आपको जमीन नागरते वक्त सिक्स्टीन एट इनपी के आप दालना चाहिए उसके बीन नागर नागरने के बाद में बीन लगाते वक्त आपको और बारिश के सीजन में 32 केजी यूरिया सिंगल सूपर फॉस्पक्ट 100-100 केजी इंब पर ने के बात जो है आप जब कभी आप चालीस केजी यूरिया करके लिए दालना चाहिए अगर आप यूरिया नए दालना है तो 20 केजी नाइट्रजन भी दाल सकते हैं कोई पारिशन किवारते दो वन्हें उर्यां है तो उसके दूसे कॉंपोनेंट इसलिए चालीस किलो जड़ा जादा अगर इसमें इसलिए के 46 परसंट नेटो जंद रहता है जबके डिरेक्ट नेटो जंद रहता बीस किलो वीडियो तो चलिए इसका खास कहा है अफ अर्दर गैदेंस होना है तो आप फटला जाइस के दुकाह में भी आप गैदेंस लेसके वो लोगो मुक्तलि आपके अरिया में मुक्तलिफ जमीनात मुक्तलिए की किसम के तजरू करके लेतें आपको रहे बाएंसे क्शाव कर लेक्राइब अगी श्यूर कर लाखे में पानी देने का तरिछा पांदरा से 20 दिन में एक भाट आप दिये तो हो सबस्रा रभी सीजन में विदर थंडा रहता 10 से 15 दिन एक परदो तो काफी होता लेकिन वही समर सीजन में चुछ विदर गरम रहता पानी के रिकूर्मेंट जयाद रहता दस से 15 दिनमें एक मर्तबार पानी देटा बहुत अच्छा है कि नंबर आफ कि वारे में देखा गया तो दोस्तों साल में 56 मतब Gleich a पहले साल में स करका अलिए श Deshalb अच्छी कि आप King के और सकेंड यार है तीम काने कर सकते हैं की और दीन साल के ऊपर अप साला ना शेक अटिंग्स कर सकते इसकी खाल बात है कि उसके बाद फाडर एक एकर में आपको अब बारिश की पानी की मदद से आप रेंफेड एरिया में कर रहे तो आठ से चौदा में टिक्टन का जो है आपको येल्ड आ रहेगा अगर रेंफेड इरिगेट याने पानी देखे अपने तरफ से पानी बोरिंगा पानी और तलाव का पानी जो भी आप कर रहें तो ट्विंटी से ट्विंटी फेमिंटिक तर आया गा क्यों क्या आपके आवलेबल पानी जादा रहा ता आप कानी का मिरदा देशा में बताएसा आप बराबर दे सकते पानी तो ग्रोविज भी ज़या रेंफेड में थोड़ा सा पानी खुद्रती निजाम के पर डिपांप सब्सक्राइब करें इरिगेटिव में ज्यादा यह बात नोट कर लेंगे और सीड जो है चालिस से असी किलो एक एक एकर के लिए बीज की जुरत पड़ी उसकी मतलब से आप एक एकर कास्ट करें कर सकते हैं प्रोटीन इसके अंदर गूल प्रोटीन है उसके बात सूखा चारोब इसुकाचार चारा चब चारा कि वीडियो बनाका तो है क से काउल आप इसको एक अधर थे दिया इसके उसको से और तो आ अजण ग्राजह बीन आप इसको मिला सके ये हैं इसके फाइद दोस्तों आखिर विजिए उसर बड़ी मुश्किलों से बनते हैं आपकी खिड़ी पेश होते हैं आपसे बुजारीश इसको जदेधे श्याद़ करें पूरे दोस्तों तक साथ एंदों पहुचा जाकर आपके ज़रीह कैई लोग स्वाइसान बहुत झाल झाल